श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव। कैसे हैं आप सब? नवरात्रि के पावन पर्व आने ही वाले हैं। माँ दुर्गा की असीम कृपा प्राप्त करने के लिए केवल आपको कड़वी नीम के पत्ते और एक नींबू से बहुत ही अचूक उपाय करना है, ताकि आपके जीवन से, आपके घर से नकारात्मक शक्तियों का नाश हो जाए और सब कुछ आपके घर में पवित्र हो जाए, सकारात्मक माहौल हो जाए और आपके घर में देवी माँ लक्ष्मी साक्षात आपके घर में निवास करें, साक्षात दुर्गा माँ आपको आशीर्वाद प्रदान करें। तो कुछ उपाय आपको ज़रूर करना चाहिए नीम के पत्ते से और नींबू से। पूज्य गुरुदेव की कथा सुन करके, समझ करके प्रयास करते हैं कि आप तक उनके दिव्य उपाय बिल्कुल सरल विधि से, सरल तरीके से पहुंचाए जाएं, ताकि आप उन उपायों को कर पाएं। अगर चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें और कमेंट में हमेशा की तरह श्री शिवाय नमस्तुभ्यम या जय माता दी ज़रूर लिखें। नवरात्रि यानी कि दिव्य रात्रि, जब माँ की शक्ति इस धरती पर सबसे ज़्यादा होती है और माँ की शक्तियों को हमारे जीवन में उतारने के लिए कुछ उपाय हमें ज़रूर करना चाहिए। कड़वे नीम से आपको अचूक उपाय करना है। दो तारीख को जब घट स्थापना होगी, सबसे पहले जान लेते हैं कि घट स्थापना कब होगी। घट स्थापना का शुभ मुहूर्त है सुबह छः बजकर बाईस मिनट से आठ बजकर इकतीस मिनट तक, यानी कि अवधि करीब दो घंटे नौ मिनट की रहने वाली है। तो इसी में आपको ये कार्य करना है। सब हम आपको इस वीडियो में दो उपाय बताने वाले हैं, एक कड़वे नीम का और साथ ही साथ एक नींबू का। जोन सा उपाय आपको करना है वो आप कर सकते हैं। सबसे पहली बात तो ये है कि कड़वा नीम हो सके तो एक दिन पहले यानी कि एक तारीख को ही आप कड़वा नीम लेकर के घर पे आ जाएं, नहीं तो आप दो तारीख को फिर सुबह आपको जा करके लेके आना पड़ेगा। तो कड़वा नीम अगर आप रात्रि में लेकर के आ जाते हैं तो, तो वो आपको पूजा वाले स्थान पर आपको रख देना है। दूसरे दिन आपको कड़वे नीम की डाली से, ध्यान रखें आपको कड़वे नीम के पत्तों से उन्हें आपको लाल मोली से बांध देना है और वो आपके घर के मुख्य द्वार पर आपको टांग देना है। कड़वे नीम के पत्ते आपके जीवन से, आपके घर से नकारात्मक शक्तियों को दूर करेंगे। नवरात्रि में जैसे ही आप घर के बाहर निकलेंगे यानी कि दिव्य शक्ति आपके साथ होगी, आपके हर कार्य सिद्ध हो जाएंगे। जैसे ही आप वापस घर में प्रवेश करेंगे मुख्य द्वार से, वैसे ही आपकी जो भी नकारात्मक शक्तियां हैं उनका वहीं पर क्षय हो जाएगा। इस प्रकार से नौ दिन आप उसी मुख्य द्वार से निकले जहां पर आपने कड़वे नीम के पत्ते लगाए हुए हैं। तो सबसे पहले आपको कड़वे नीम का पत्ता लाल धागे में यानी कि मोली में आपको बांध करके आपको टांग देना है। दूसरी चीज़ ये करना है, आप एक जल का पात्र ले लें या तो आप वो स्प्रे वाली बोतल आती है ना, वो भी ले सकते हैं। आपको थोड़ा सा पानी भरना है और उसके अंदर एक नींबू का पूरा रस निचोड़ करके आपको उसके अंदर डाल देना है, ठीक है। हो सके तो कड़वी नीम की जो पत्तियां हैं उन्हें उबाल करके, थोड़ा सा पानी में उबाल करके वो पानी भी आप उसके अंदर डाल सकते हैं। यानी कि कड़वे नीम का पानी हो गया और नींबू हो गया और शुद्ध जल हो गया, ये तीनों भी मिक्स कर सकते हैं। नहीं तो आप जल और नींबू रस भी आप मिला सकते हैं। अब आपको ये जो स्प्रे वाली बोतल में डाल देना है और उसके बाद अगर आपके यहाँ स्प्रे की बोतल नहीं है तो आप, आप किसी भी पात्र के अंदर डाल सकते हैं। अब आपको क्या करना है, ये जो स्प्रे है ये आपको पूरे घर में आपको छिड़काव करना है।
आपको इसका छिड़काव आपके घर के हर एक जगह पर करना है, आपके मुख्य द्वार पर करना है, आपके घर के फर्नीचर पर करना है, आप जहाँ पर धन रखते हैं वहाँ पर करना है, आपके घर के मंदिर में करना है, सब जगह आपको इसका छिड़काव करना है। और ध्यान रखें, गंदगी वाले स्थान पर और वॉशरूम के वहाँ पर आपको ये इसका छिड़काव नहीं करना है। इससे नकारात्मक शक्तियाँ तो दूर होगी ही होगी, और इससे क्या होगा, सकारात्मक शक्तियों को खींचने का ये प्रयास करेंगे तो आपका जो घर का हर एक कोना है वो पूरा पॉजिटिव हो जाएगा, पूरा उसका जो वातावरण है वो सकारात्मक हो जाएगा, वो जो भूमि है वो पवित्र हो जाएगी। तो इस प्रकार से आपको ये उपाय करना है ताकि ये हर चीज सकारात्मक शक्तियों को खींचने का प्रयास करती रहे। इससे घर में क्लेश खत्म होगा, धन आने की आवक बढ़ेगी, तो और सबसे मुख्य बात, माता इससे आपके घर में प्रवेश करेगी। तो इस प्रकार से ये क्रिया आपको करनी है, नकारात्मक शक्तियों को दूर करना है। बड़ा ही आसान उपाय है, कर सकते हैं, निश्चित तौर पर ये आपको करना ही चाहिए। तो तोरण आप दूसरे पत्तों के बजाय आप नीम के पत्ते, कड़वे नीम के पत्ते का तोरण ही आपको बांधना चाहिए। अगर कुछ भी चीज़ समझ में ना आए तो कमेंट में पूछ लेना, गलती बिल्कुल भी मत करना। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव।